Hello and welcome to MyNutritiousRecipes. मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। शुरू करते हैं अपनी आज की recipe. तो ये देखिए, मैंने एक बोल चना दाल बॉईल करके ली है। मैंने थोड़ी देर पहले उबाल के रख दी थी इसे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए दाल में। उसके बाद में चिली फ्लेक्स डाल दिए हैं रेड कलर के, और ऊपर से हमने डाल दिए कटी हुई हरी मिर्च। अब हम डाल देंगे दूसरे मसाले, इसमें ऐड करते जाएंगे, आप देखते जाइए। हल-, हल्दी डालिए थोड़ी सी, एकदम चुटकी भर हल्दी डालनी है और चुटकी भर हींग डालेंगे। ये मैंने आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच नमक, चुटकी भर हींग डाली है। अब हम डाल देंगे इसमें दो छोटे चम्मच ऑयल। ऑयल या घी आप कुछ भी डाल सकते हैं अपनी चॉइस से। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। बहुत ज़्यादा हमें मैश नहीं करना है, बस मिक्स हो जाए इतना हिला देना है इसको। तो ये देखिए बहुत फटाफट मेरा काम हो जाता है। मैं इस तरह से करती हूँ फोर्क से मिक्स करने का काम। अब हम इसमें डाल देंगे गेहूं का आटा। तो पहले चार चम्मच गेहूं का आटा लेंगे हम लोग, क्योंकि हमें इसमें पानी भी नहीं डालना है और बहुत ज़्यादा नहीं बनानी है। तो पहले चार चम्मच आटा लेके देखते हैं। अगर सूखा हुआ तो थोड़ा सा हम पानी लेंगे और अगर गीला हुआ तो थोड़ा सा आटा ऐड कर सकते हैं आप, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है ना, दाल हम लोग बॉईल करते हैं तब उसमें थोड़ा सा पानी रह जाता है, तो उसकी वजह से डो इस टाइप का बनना चाहिए हमें। ये देखिए हाथ में जब चिपक रहा हो, थोड़ा सा हाथ में घी लेके हम आटे को, अ, लगा सकते हैं, तो हाथ में चिपकेगा नहीं हमारा आटा। अब हम इसकी पूरियाँ बनाएंगे। अगर आप चाहें तो ऐसे भी तल सकते हैं या फिर आपको शेप देना है तो ये देखिए हम कटोरी से कट करके शेप दे रहे हैं। इसमें हमने जो मिर्ची डाली उसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब हम ऑयल गरम करेंगे, मीडियम फ्लेम पर ऑयल रखेंगे। पूड़ियों को इजीली ऊपर आने देंगे हम लोग। अगर आपकी पूड़ियाँ फूलती नहीं है तो ये देखिए मैं जो कर रही हूँ इस टाइप से आप करेंगे तो कोई भी पूड़ी बिना फूले नहीं रहेगी। इस तरह से थोड़ा सा हमें उसे टच करना है झारे से, तो पूरी अगर नहीं भी फूल रही तो फूल जाएगी। तो ये देखिए पूड़ियाँ दिखने में भी कितनी अच्छी लग रही है और चना दाल से बनी है तो टेस्टी भी बहुत है। इन्हें हम एकदम हाई फ्लेम पर फ्राई नहीं करेंगे, थोड़ी धीरे-धीरे करेंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अगर आप चाय के साथ में खा रहे हैं तो इसमें आपको कुछ भी ज़रूरत नहीं है दूसरी सब्जी या अचार की भी।
नाश्ते में खा सकते हैं, खाने में खा सकते हैं। बहुत ही कम सामान में भी बन गई है। दिखने में भी बहुत अच्छी लग रही है और कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा आया है इसका। देखिए मुझे तलने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगा है आटे की पूरी से, क्योंकि आटे की पूरी हम थोड़ी जल्दी ले लेते हैं। इसे हमने मीडियम फ्लेम पर रखा है। अब हम इन्हें निकाल देंगे। कलर भी देखिए अब आ गया है। तो कब बना रहे हैं आप ये पूरियाँ? बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है इस तरह से बनाने पर। ये देखिए लग रही है ना स्वादिष्ट। और इसकी जो चिली फ्लेक्स और ग्रीन चिली का कलर भी बहुत अच्छा आया है इसमें। ये देखिए एक भी पूरी फूटी भी नहीं है और फूली भी है। तो एक बार आप ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एकदम इजी recipe है, गेहूं के आटे से बनी है। कुछ भी इसमें आप थोड़ी सी सब्ज़ी लेके खा सकते हैं, सूखी सब्ज़ी लेके भी खा सकते हैं। तो thanks for watching.